प्रश्नावली 9.3 में आगे बढ़ते हुए अब हम लोग प्रश्न 14 हल करेंगे। तो प्रश्न 14 में हमें एक आकृति दी गई है, तो मैं चाहता हूँ कि आकृति आप सबसे पहले देख लें ताकि आपको एक अंदाज़ा लग सके कि इस क्वेश्चन को कैसे हल करना है। ये देखिए, ये आकृति हमें दी गई है। अब इस आकृति में आ, क्वेश्चन में कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं इस आकृति से संबंधित, तो वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि ए पी, बी क्यू और सी आर, ये हैं तीनों भुजाएं, ए पी, बी क्यू और ये है सी आर, तीनों एक दूसरे के कैसी हैं, समांतर हैं, तीनों समांतर हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये देखिए जो ए पी है वो बी क्यू के समांतर है और जो बी क्यू है वो सी आर के समांतर है। तो तीनों आपस में कैसी हैं? तीनों आपस में समांतर हैं। अब इसके बाद हमें दिया गया है यहाँ पे सिद्ध करने के लिए क्या कि area of A Q C, अब आप यहाँ पे देखिए ए क्यू सी कहाँ है, ए क्यू सी, तो ये है area of A Q C किसके बराबर है, ये वाला एरिया जो है ये सिद्ध करना है हमें कि ये पी बी आर के बराबर है। पी बी आर कहाँ पे है, ये देखिए पी बी आर, यानी A Q C P B R के बराबर है, ये प्रूफ करना है हमें। तो सबसे पहले तो जो दो त्रिभुज हमें सिद्ध करने हैं उनको हम हाईलाइट कर लेंगे। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक पीला त्रिभुज ए क्यू सी और एक ये वाला रेड पी बी आर, इन दोनों त्रिभुजों के जो क्षेत्रफल हैं वो आपस में बराबर, ये सिद्ध करना है हमें। ठीक है, तो चलिए हम इसको आसानी से सिद्ध कर पाएंगे। सबसे पहले तो जो हमें दिया है वो हम लिख लेते हैं। तो ये हमें दिया गया है, इसके बाद जो हमें सिद्ध करना है वो भी हम लिख लेते हैं। अब इसके बाद हम उपपत्ति हेडिंग डालेंगे। तो आपको ध्यान से समझते जाना है एक एक स्टेप, ताकि आप इसको खुद से कर पाएँ। ये देखिए, हमें सबसे पहले ऊपर की दो समांतर रेखाएं दी गई हैं ए पी और बी क्यू, और अगर हम इसमें देखें तो ए बी क्यू और पी बी क्यू दो त्रिभुज बने हुए हैं। पहला ए बी क्यू, आप इतने चित्र में मत देखिए, केवल ऊपर वाले में देखिए।
ये देखिए मैंने स्केल रख दिया, आप केवल ऊपर देखिए, ए पी और बी क्यू आपस में समांतर दी गई हैं। अब यहाँ पे एक त्रिभुज ये है, देखिए ए बी क्यू और दूसरा है पी बी क्यू, दो त्रिभुज है ना ये। दोनों त्रिभुजों को ध्यान से देखिए, दोनों का एक ही आधार है बी क्यू तथा एक ही समांतर रेखाओं बी पी बी क्यू और ए पी के मध्य ये बने हुए हैं, तो दोनों के क्षेत्रफल कैसे हो जाएंगे, बराबर। तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज ए बी क्यू और दूसरा बताइए दूसरे त्रिभुज का नाम क्या है, तथा त्रिभुज B P B Q, A B Q और दूसरा है पी बी क्यू। फिर हम लिखेंगे दोनों एक ही आधार, दोनों का एक ही आधार क्या है, बी क्यू बी क्यू। तो दोनों एक ही आधार बी क्यू तथा एक ही समांतर रेखाओं, एक ही समांतर रेखाओं, और वो समांतर रेखाएं कौन सी हैं, बी क्यू और ए पी के मध्य स्थित है। इसलिए दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफल बराबर होंगे। इसलिए एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी क्यू बराबर एरिया ऑफ त्रिभुज पी बी क्यू, दोनों के क्षेत्रफल कैसे होंगे आपस में, बराबर। क्योंकि जब भी कोई त्रिभुज दो त्रिभुजों का आधार समान हो और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित हो तो उनके क्षेत्रफल आपस में बराबर हो जाएंगे। इसे समीकरण एक बना देते हैं। इसी तरीके से यदि आप देखें तो नीचे बी क्यू और सी आर भी आपस में समांतर हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे उभयनिष्ठ भुजा सी आर नहीं लेनी है, उभयनिष्ठ भुजा यहाँ पे दोनों त्रिभुजों की बी क्यू फिर से लेना है, क्योंकि बी क्यू आपने ऊपर लिया है तो बी क्यू नीचे ही लेना है। तो बी क्यू को आधार मानते हुए दो त्रिभुज लीजिए, बी क्यू सी और दूसरा बी क्यू आर। इन दोनों के क्षेत्रफल भी बराबर होंगे क्योंकि एक ही आधार बी क्यू पर है और दो समांतर रेखाओं के मध्य स्थित हैं। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज बी क्यू सी त्रिभुज बी क्यू सी तथा त्रिभुज इस तरफ बताइए B Q R, B Q R दोनों एक ही आधार बी क्यू पर स्थित हैं, दोनों एक ही आधार बी क्यू पर स्थित हैं तथा एक ही समांतर रेखा कौन-कौन सी है, बी क्यू और सी आर के मध्य स्थित हैं। एक ही समांतर रेखाओं बी क्यू और सी आर के मध्य स्थित है, इसलिए दोनों के क्षेत्रफल कैसे होंगे आपस में बराबर, इसलिए area of B Q C बराबर हो जाएगा area of B Q C बराबर किसके होगा, पी बी क्यू आर। ये देखिए इसे समीकरण दो बना देंगे। लेकिन सिद्ध तो हमें ये करना है कि पीला त्रिभुज यानी बड़ा त्रिभुज ए क्यू सी किसके बराबर होगा, पी बी आर के। तो इस त्रिभुज के दो हिस्से कर लीजिए, बी क्यू को बीच में से यदि डिवाइड करते हैं बी क्यू के द्वारा तो एक बनेगा ए बी क्यू, दूसरा बनेगा बी क्यू सी। तो वही है ना, A B Q B Q C. अगर इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये बड़ा त्रिभुज बन जाएगा। तो इन दोनों को जोड़ने से इस तरह वाला बनेगा। तो हम लिखेंगे समीकरण एक प्लस दो से, प्लस दो से, तो ये प्लस ये कर देंगे, तो area of A B Q, A B Q plus त्रिभुज का चिन्ह ना भी बनाए तो भी चलेगा, यहाँ पे area of B Q C बराबर किसके होंगे, ये प्लस कर देंगे, तो area of P B Q plus area of B Q R. इन दोनों को जोड़ेंगे तो जो सिद्ध करना है वही लिख देंगे ए क्यू सी, इन दोनों को जोड़ेंगे तो जो सिद्ध करना है वही लिख देंगे पी बी आर, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया ये दोनों जुड़ेंगे तो बनेगा ए क्यू सी, और ये दोनों जुड़ेंगे, ये दोनों त्रिभुज तो बनेगा P B Q plus B Q C या बी क्यू आर, तो दोनों बड़ा त्रिभुज बना देंगे पी बी आर। तो ये यहाँ पे सिद्ध हो जाएगा। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं। Thank you.